Hey good morning guys, welcome back to the channel. तो आज हमारे साथ है राइडर जो कि TVS के तरफ से आती है। तो देख सकते हैं 125 सीसी में जब से ये लॉन्च हुई है तब से ये पूरा एक अलग सा ही रेवोल्यूशन लेके आ गई है और काफ़ी पावरफुल ये Bike है अपने सेगमेंट है। चाबी से शुरुआत कर लेते हैं। चाबी कुछ इस टाइप की आपको मिल जाती है, दो चाबियां मिल जाती हैं और सारी चीज़ें मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ, इवन चला के भी दिखाने वाला हूँ कि कैसी है इसकी चलने में पावर। तो चाबी लगा दिया मैंने, आप देख सकते हैं इसका डीआरएल आप देख सकते हैं, जैसा इसका नाम है वैसा इसका डीआरएल। तो डीआरएल काफ़ी अच्छी खासी इसमें यहाँ पे राइडर की बैजिंग are यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे TVS की बैजिंग, यहाँ पे नंबर प्लेट की जगह आ जाती है और ये सेम वही चीज़ें। और ये इंडियन Bike है तो यहाँ पे देख सकते हैं इंडियन फ्लैग आपको यहाँ पे मिलेगा देखने को। तो ये अच्छी चीज़ है देसी चीज़ होने का। मडगार्ड की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो सबसे इसमें देखने के लिए मेरे को अच्छा लगता है ये मडगार्ड इसका। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड है, यहाँ पे ब्लैक है और काफ़ी ये मजबूत है। नीचे आप आ जाते हैं, टायर साइज की बात मैं कर लेता हूँ। तो टायर आपको यहाँ पे देखना हूँ अस्सी सौ सत्रह सत्रह इंच के आपको अलॉय व्हील और इसमें अस्सी इंच अस्सी इंच सॉरी अस्सी एम एम का आपको टायर मिल जाता है। तो ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा खासा इसमें टायर है। 270 एम एम का आपको डिस्क ब्रेक, डिस्क प्लेट आपको मिल जाती है, डिस्क ब्रेक मिल जाता है इसमें और कॉम्बी ब्रेक इसमें आता है। ये चीज़ें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको फ्रंट का ब्रेक, रियर का ब्रेक दबाएंगे तो ये फ्रंट का भी ब्रेक लग जाएगा। सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में ब्रेक अप्लाई होता है। साइड से बात कर लेता हूँ तो आप TVS का लोगो आपको यहाँ मिल जाएगा। यहाँ पे एक मैं इसे हटा के भी आपको दिखा दूंगा। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा और थ्री डी में TVS का लोगो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। तो चलिए इसे कर देते हैं, लगा देते हैं। यहाँ पे आपको कुछ कार्बन फाइबर जैसा टेक्सचर मिलेगा। राइडर आपको यहाँ पे लिखा गया है जो कि काफ़ी अच्छा और थ्री डी में और काफ़ी अच्छा लगता है ये लिखावट। यहाँ पे आपको कार्बन फाइबर जो कि अभी इस पर टेप लगा है, इसे नहीं निकालूंगा मैं। TVS की बैजिंग आपको यहाँ पे, इंजन में आपको इंजन गार्ड मिल जाता है, कैटलेटिक कन्वर्टर आपको यहाँ मिल जाता है। 125 सीसी का ये इंजन है और ये देख सकते हैं इंजन की आप बनावट देख सकते हैं, इसका मैन्युफैक्चरिंग आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा है। और इस पर भी आप देख सकते हैं फिंग्स दे दिए हैं जो कि इंजन कूलिंग में काफ़ी हेल्प करता है। ब्रेक की बात कर लूँ तो इसकी ब्रेक की क्वालिटी आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी इसमें क्वालिटी है ब्रेक की। यहाँ पे साइलेंसर आ जाता है जो कि काफ़ी स्पोर्टी और उसमें ग्रे कलर का इसमें आपको साइलेंसर मफलर मिल जाएगा। रियर टायर की बात कर लेते हैं, यहीं पे आपको रियर में भी आपको यहाँ पे सौ नब्बे सत्रह, तो यहाँ पे सत्रह इंच के अलॉय व्हील और नब्बे एम एम का टायर आपको मिल जाता है। विथ आपको टायर मिल जाता है जो कि ट्यूबलेस आने वाला है। 130 एम एम का आपको ड्रम ब्रेक मिल जाएगा। और सस्पेंशन की बात कर लूँ तो इसमें भी मोनो सस्पेंशन आपको मिल जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छे है और ये इसकी फिट एंड फिनिश आप देख सकते हैं। फिनिश आप देख सकते हैं कि काफ़ी मजबूत और काफ़ी बोल्ड लग रहा है ये। रियर से मैं बात कर लेता हूँ तो रियर में आप देख सकते हैं कि फुली एलईडी टेल लैम्प दिया गया है और यहाँ भी आर को रिप्रेजेंट किया गया है, जैसे कि राइडर इसका नाम है। यहाँ पे TVS की बैजिंग दे दी गई है। इंडिकेटर आपको वही हेलोजन वाले ही मिलते हैं। यहाँ पे नंबर प्लेट की जगह मिल जाती है। दोनों साइड आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है, जो कि गवर्नमेंट की तरफ से मैंडेटरी ये देना ही देना है कंपनी को। यहाँ पे ग्रैब हैंडल मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे सारी गार्ड मिल जाता है, जो कि लेडीज़ को बैठने में डुअल टोन में आपको सीट मिल जाती है, तो ये दोनों पार्ट अलग है, लेकिन आपको बैठने के हिसाब से काफ़ी अच्छी बनाई गई है। यहाँ पे ओपन सस्पेंस चैन मिलता है इसका, तो आप देख सकते हैं कि चैन की क्वालिटी भी काफ़ी ठीक। तो गाइस इसमें भी आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है और इसमें भी इंजन कटअप स्विच आपको मिल जाता है। साइड स्टैंड आपका लगा रहेगा तो इंजन आपका स्टार्ट नहीं होगा। यहाँ पे TVS की बैजिंग मिल जाती है। इंजन आप देख सकते हैं कि इसकी फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे ई टी एफ I लिखा गया है, तो अपाची में आपको आर टी एफ I था, इसमें ई टी एफ I मिलता है। हाँ, इकोनॉमी फ्यूल इंजेक्टर इसका नाम है। यहाँ पे TVS का हॉर्स है, तो काफ़ी एग्रेसिव ये घोड़ा लगता है और इसी की वजह से ये सारी चीज़ें इतनी पॉसिबल हो पाई हैं कि आज TVS का इतना बड़ा नाम है। आइए इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की मैं बात कर लूँ। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देख सकते हैं कि काफ़ी विजिबल है और मुझे अपाची से ज़्यादा इसका विजिबल और फ्यूचरिस्टिक इसका मीटर लगता है मुझे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आरपीएम मीटर है, यहाँ पे स्पीडोमीटर है, ये आपको टाइम दिखा देता है। यहाँ पे आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर मिल जाता है, फ्यूल का आपको यहाँ मिल जाता है। यहाँ पे ऑडोमीटर और ट्रिप वन, तो इसे आप यहाँ से टॉगल कर सकते हैं। ये देख सकते हैं trip B, odo, average fuel economy और ये सारी कितना रेंज है गाड़ी में, कितना तेल है, कितना दूर चल पाएगी वो चीज़ है। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको दे दी जाती हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और चाबी ऑन करते ही कुछ इस टाइप का आपको स्वाइप अप मारता है, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लगता है ये। और यहाँ पे मैं बता दूं कि टैंक पे आपको एक चार यूएसबी सॉकेट भी दे दिया गया, जिसमें आप अपना लगा के फ़ोन वगैरह भी चार्ज कर सकते हैं। फ्यूल टैंक की बात करूँ, इसमें बारह लीटर का इसमें भी आपको फ्यूल टैंक मिलता है। और सीट की बात करूँ तो सीट काफ़ी इसमें अच्छे खासे सीट आपको मिल जाता है। इंजन का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। तो चलिए सारी चीज़ें हो गई, अब इसे मैं चला के भी आपको दिखाता हूँ कि कैसी है ये चलने में। चलाते समय आप वीडियो में देख सकते हैं कि पावर की है, चलिए 125 सीसी के हिसाब से मैं चला ही नहीं, ऐसा लग ही नहीं पा रहा है कि मैं अपाचे चला रहा हूँ कि इसको चला रहा हूँ। इवन दोनों गाड़ियाँ हमारे साथ हैं, तो अभी मैं उसको चला के फिर इसको चलाया तो मुझे लग ही नहीं रहा कि भाई पावर किसमें है। मैं ये जज ही नहीं कर पा रहा हूँ कि भाई 125 सीसी में पावर ज़्यादा है या 160 सीसी में। तो इसे भी चलाने में मुझे ऐसा ही फील, मेरे कहने का मतलब यही है कि इसे भी चलाने में मुझे ऐसा ही फील आता है जैसा कि अपाचे को चलाने में फील आ रहा है। तो 125 सीसी की अगर Bike अगर सर्च कर रहे हैं तो राइडर आपके लिए बहुत ही अच्छी ऑप्शन है। पावर की इसमें कहीं भी कमी नहीं लगी मुझे और एकदम अपाचे जैसा भाई पानी जैसा ये Bike चल रही है। पांच गियर इसमें आते हैं, तो इसके हिसाब से इसमें इंजन का आरपीएम भी इतना ज़्यादा नहीं जा रहा था, मैं 60 के स्पीड तक गया था और ऑलमोस्ट मेरी 3000 से साढ़े तीन हज़ार तक ही आरपीएम इसमें जा पा रही थी। तो उतने में ही गाड़ी 60 70 क्रॉस कर दे रही थी। तो उसके आगे आप क्या ही चलाओगे भाई, 125 या 60 70 तक बहुत ही हो जाती है। और इसके हिसाब से आरपीएम अब आपकी ज़्यादा नहीं जा रही है, तो आप समझ सकते हैं कि फ्यूल एफिशिएंसी भी आपको काफ़ी अच्छी इसमें मिलने वाली है। तो ये सारी चीज़ें इसके साथ Bike तो चलाने में काफ़ी इम्प्रेसिव है। आप लोगों को कैसी ये Bike लगती है आप ये कमेंट में बताइएगा। और तो ये सारी चीज़ें इसमें लास्ट में मैं आपको इसकी एक्सोरूम प्राइजिंग भी बता देता हूँ कि रायगढ़ में इसकी एक्सोरूम प्राइस क्या है। तो गाइस इसकी रायगढ़ में ApraJita TVS पे अगर Bike आपको अच्छी लगती है तो आप आ सकते हैं ApraJita TVS में, जो कि रायगढ़ में है। और यहाँ पे इसकी मैं एक्सोरूम आपकी प्राइस की बात कर दूँ तो इसका चौरानवे हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये इसकी एक्सोरूम प्राइस है। तो अगर आपको Bike अच्छी लगती है तो आप आ सकते हैं ApraJita TVS पे, जो कि है रायगढ़ में। और आप अपनी टेस्ट राइड ले सकते हैं गाड़ी की, गाड़ी आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। ये मेरा कहना है कि अगर आप 125 सीसी की Bike ढूंढ रहे हैं तो ये राइडर आपको काफ़ी पसंद आने वाली है। तो ये सारी चीज़ें हैं राइडर के बारे में। Bike मेरे को काफ़ी इंप्रेसिव लगी, आपको भी आई होप ये अच्छी लगेगी और आई होप ये वीडियो भी आपको अच्छी लगेगी। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।